Ratio call spread क्या होता है? Ratio call spread ये आपको कब लेना चाहिए और आप इस पूरी strategy को जिसमें कुछ बाय इन्वॉल्व है, कुछ सेल इन्वॉल्व है, वो आप एक क्लिक में Dhan app के द्वारा किस तरीके से आप इसे strategy को ईजीली ले सकते हैं और किस तरीके से आप उससे ईजीली एग्जिट कर सकते हैं, ये आज इस वीडियो में देखेंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं करमवीर सिंह, apnatrader में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको Dhan के option trader app के थ्रू मैं आपको समझाता हूँ कि ये strategy जो है वो क्या होती है, किस तरीके से काम करती है। तो आइए शुरू करते हैं अब ऐप पे। तो आप ये देख सकते हैं कि ये Dhan का होम पेज है। आपको यहाँ आइडियाज़ के सेक्शन में जाना है क्लिक करके। ये यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट आप ये आउटलुक वाले सेक्शन में आएंगे यहाँ, लेकिन आपको ये strategy वाले सेक्शन में जाना है। तो आप इस पर क्लिक करके strategy वाले सेक्शन में आएंगे और यहाँ आपको ये बहुत सारी जो हैं अलग-अलग स्ट्रेटजीज़ जो हैं वो आपको दिखाई देंगी। ये सारी स्ट्रेटजीज़ आप एक क्लिक में ले सकते हैं, एक क्लिक में पूरी strategy से एग्जिट कर सकते हैं। आपको कोई बास्केट बनाने की ज़रूरत नहीं है, इंडिविजुअली ट्रेड लेने की ज़रूरत नहीं है, इंडिविजुअली एग्जिट करने की ज़रूरत नहीं है। ये सारी जो फैसिलिटी है ये Dhan की option trader app में आपको मिलती है। अगर आप भी अकाउंट खोलना चाहते हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, अकाउंट खोलिए, बहुत बढ़िया ऐप है और मैं भी इसे यूज़ करता हूँ, वेरी यूज़फुल। तो इसमें आप यहाँ नीचे देखेंगे तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा, देखिए ये आप यहाँ देखिए, ये है call ratio spread. तो call ratio spread या ratio call spread लोग अलग-अलग नाम से बोलते हैं। इसमें ट्रेड क्या होता है, देखिए ट्रेड क्या होता है समझिए। एक इसमें बाय है और दो इसमें सेल है। तो मैं आपको समझा देता हूँ एक्चुअली होता क्या है कि जो भी अपना एटीएम प्राइस है, और मान लीजिए इस समय बैंक निफ्टी 29,300 पे है, तो उससे थोड़ा सा बाहर जाके मान लो 29,400 या 29,500 पे एक call हम बाय कर लें और उससे थोड़ा और बाहर जाके दो call हम सेल कर लें। दो कर सकते हैं, तीन कर सकते हैं, बट नॉर्मली जो है वो एवरेज लोग वन टू टू का जो है ratio बनाते हैं। तो एक call आपने बाय किया, उससे थोड़ा और ऊपर जाके दो call आपने सेल कर दिए। तो इसमें एम एक्चुअली क्या है कि आप जो call थोड़ा बाहर, जो ज़्यादा आउट ऑफ मनी जो आप सेल कर रहे हैं call, उसमें उससे आपको जो है वो प्रीमियम आता है। तो दो का प्रीमियम जो है, जो आपने एक बाय किया है उसके बराबर हो जाता है। तो आपको ना पैसा देना पड़ा और ना आपको पैसा मिला एक ट्रेड में। तो इस तरह से आपको जो है वो इमीडिएटली कोई प्रॉफिट लॉस नहीं होता है। और फिर उसका जो मूवमेंट होता है वो मैं अभी आपको मैं यहाँ graph पे बताऊंगा कि उसके मूवमेंट में एक तरफ जो है वो ऑलमोस्ट आपका लॉस बिल्कुल ज़ीरो के बराबर होता है। अगर ये आ, जैसे मैंने आपको बताया कि एक आपने call बाय किया, दो सेल किए, उस केस में अगर मार्केट पूरा उल्टा नेगेटिव कितना भी चला गया आपको लॉस नहीं होगा या वेरी मिनिमल लॉस होगा। तो जब मार्केट ऊपर चढ़ेगा तो एक रेंज तक आपको प्रॉफिट होगा, लेकिन अगर उससे भी ऊपर जो आपने सेल किया हुआ है उससे भी ऊपर चला गया तो फिर आपका लॉस जो है वो बढ़ जाता है। तो वो अभी हम यहाँ पे इसमें देखते हैं कि वो कैसे होता है। तो देखिए, तो, तो ये यहाँ पे मैं आ, ये call ratio spread पे मैं क्लिक करता हूँ, ठीक है, और ये मैंने बैंक निफ्टी में लिया, फिर से मैं क्लिक करता हूँ, ये फिर से मैंने क्लिक किया। अब देखिए आपके सामने ये चार स्ट्रेटजीज़ हैं और सबका एक्सपेक्टेड प्रॉफिट जो है वो अलग-अलग है।
इन सब में जो कॉल बाय किया जा रहा है वो आप देखिए, ये सब में देखिए ये कॉल बाय किया जा रहा है तो थर्टी नाइन फोर हंड्रेड का कॉल जो है वो सब में बाय किया जा रहा है। और सेल जो कर रहे हैं, जो दो कॉल हम सेल कर रहे हैं वो देखिए वो अलग अलग है, आठ सौ, सात सौ, छः सौ, पाँच सौ। तो यानी आप अभी मान लीजिए उनतीस हज़ार तीन सौ आप यहाँ पे टॉप में देख सकते हैं कि अभी प्राइस चल रहा है ये, तो उनतीस हज़ार तीन सौ से थोड़ा बाहर निकल के उनतीस हज़ार चार सौ पे आपने एक कॉल बाय कर लिया, ठीक है। उसके थोड़ा बाहर निकल के आपने या तो यहाँ सेल कर सकते हैं, या थोड़ा और बाहर निकल के, या थोड़ा और बाहर निकल के, या काफ़ी बाहर निकल के। तो आप जितना ज़्यादा बाहर जाएंगे उतना आपका प्रॉफिट बढ़ता है, जितना आप कम बाहर जाएंगे उतना प्रॉफिट कम होता है। लेकिन ये वाला जिसमें प्रॉफिट कम होता है उसमें लॉस ऑलमोस्ट ना के बराबर होता है। जैसे आप एग्जांपल में अगर आप देखें तो ये देखिए, मैं ये लास्ट वाले पे मैं क्लिक करता हूँ और ये एनालाइज ट्रेड में हम इसको एनालाइज करते हैं, ठीक है। तो ये मैंने क्लिक किया, आप यहाँ ट्रेड देखिए तो ट्रेड क्या है, चौंतीस चार सौ का एक कॉल आपने बाय किया है और चौंतीस पाँच सौ का दो कॉल, हम्म, ये देखिए ये पच्चीस की क्वांटिटी है, ये पचास की क्वांटिटी है, ये दो कॉल आपने सेल किया है। तो पहला जब आपने बाय किया तो आपने छत्तीस रुपये उनको दिए, हम्म, आपने छत्तीस रुपये दिए जब आप बाय करते हैं तो, और जब आपने सेल किया तो आपको लगभग ग्यारह रुपये आपको वापस आए, और ये दो बार किया आपने, दो लॉट किए तो ग्यारह दूनी बाईस रुपये आपको वापस मिल गए। ऐसे ही हम एक बार जो है फिर से इसको निफ्टी में देख लेते हैं। तो मैं दोबारा होम पे गया, आइडियाज़ पे गया, यहाँ मैंने यहाँ ये निफ्टी मैंने सेलेक्ट किया नेक्स्ट तेरह अक्टूबर का, और यहाँ मैं आ रहा हूँ अपने ratio call spread पे मैंने क्लिक किया। अब देखिए ये आपके सामने अलग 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 जो है ratio. अब मान लीजिए मैं इस पे एक पे मैं क्लिक करके इसको मैं चेक करता हूँ, तो मैंने ये क्लिक किया, एनालाइज ट्रेस किया, और अब आप यहाँ पे देखिए, अब इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ देखिए, इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप देंगे सिर्फ एक सौ छियालीस रुपये, लेकिन आपके पास जो आएगा वो आएगा इंटू टू, यानी कि दो सौ चालीस रुपये के आसपास। तो कुछ प्रॉफिट आपके हाथ में रहेगा। तो इससे क्या फ़ायदा होता है कि आपका जो पे ऑफ चार्ट है वो नेगेटिव साइड भी पूरा पॉजिटिव है, मतलब मार्केट अगर नीचे चला गया तो कोई दिक्कत नहीं है, जिस पॉइंट पे उसे नीचे चला गया तो पूरा प्रॉफिट है, उससे ऊपर थोड़ा गया वहाँ तक भी प्रॉफिट है, लेकिन अगर ज़्यादा ऊपर चला गया तब आपका जो है वो लॉस हो जाएगा। तो इस तरह से आप हर strategy को, अब इसमें ये देखिए, इससे ऊपर वाला आप थोड़ा देखेंगे तो यहाँ पे आप फिर से ट्रेड सेक्शन में देखिए, या आप ट्रेड में आए, यहाँ पे आप दे कितना रहे हैं एक सौ चौवालीस और आ कितना रहा है आपको सेवेंटी सेवन इंटू टू, तो यहाँ भी आप थोड़े प्रॉफिट में हैं। तो अगर मार्केट नेगेटिव चला गया तो भी आपका थोड़ा सा प्रॉफिट ही रहेगा। ये देखिए ग्रीन लाइन है पूरी, ये अमाउंट बहुत छोटा होगा, जैसे अगर मैं यहाँ पे देखिए तो ये सिर्फ पाँच सौ रुपये है, तो मार्केट नेगेटिव में कितना भी चला जाए आपको पाँच सौ सैंतालीस रुपये तो मिलता रहेगा, लेकिन अगर मार्केट आगे भाग गया तो लॉस भी अनलिमिटेड हो जाता है। तो आप आगे की तरफ का स्टॉप लॉस लगा के और इससे एग्जिट करें। अगर आप इस वाले में जाएं, मान लीजिए ये वाले में, तो यहाँ आप देखेंगे कि यहाँ क्या हो रहा है। यहाँ देखिए ये ट्रेड सेक्शन में मैं फिर से क्लिक करता हूँ और यहाँ आप एक सौ पैंतालीस रुपये आप दे रहे हैं और दो सौ चालीस रुपये आपको आ रहा है, तो यहाँ भी आप प्रॉफिट में हैं। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे ऑफ चार्ट में आप देखेंगे तो नीचे की साइड आपका पूरा प्रॉफिट है। अभी मार्केट यहाँ है तो मार्केट इससे पूरा नीचे जाए तो भी आपको प्रॉफिट है, या थोड़ा मार्केट ऊपर जाए तो भी आपको प्रॉफिट है। लेकिन अगर ज़्यादा मार्केट भाग गया तो आपको लॉस हो सकता है। तो बहुत सिंपल सी strategy है। नॉर्मली आप एक कॉल बाय करते हैं, दो कॉल आप सेल करते हैं थोड़ा सा ऊपर जाके, और वो सेलिंग का जो पैसा आपको आता है उसके बेसिस पे आप बाय करते हैं और थोड़ा सा कैश आपके पास जो है फिर भी रह जाता है। ये सब पे ऑफ आप देख सकते हैं। यहाँ आपको आपका सारा प्राइसिंग वगैरह जो है दिख जाता है। नीचे आप अपना क्वांटिटी जो है देख सकते हैं कि क्या आपका मार्जिन लगने वाला है और क्या आपका पूरा ट्रेड है। तो आप जो है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये निफ्टी में पचास क्वांटिटी यानी एक लॉट जो है वो हम यहाँ पे बाय कर रहे हैं और दो लॉट जो है वो हम सेल कर रहे हैं। तो ये एक बाय हो गया और ये सेल हो गया ट्वाइस। तो एक सौ चौवालीस रुपये हमने दिए, दो सौ बीस रुपये हमको मिले। तो ये हमारे पास पैसा, जब हमने ये ट्रेड लिया तो कुछ पैसा हमारे हाथ में आया। तो अगर मार्केट वहीं रहा, बिल्कुल मूव नहीं हुआ, तो वहाँ हमको थोड़ा प्रॉफिट ही रहेगा, और नीचे गया तो बिल्कुल प्रॉफिट है। ऊपर भी एक लेवल तक प्रॉफिट बढ़ सकता है, फिर प्रॉफिट घटना शुरू होता है और फिर उसके बाद लॉस शुरू हो जाता है। ठीक है, तो ये सब आप देख के कि क्या आपका लॉट साइज़ है, आप बढ़ाना या, या बढ़ाना चाहें तो यहाँ से, कम करना चाहें तो यहाँ से, और ये आपका मार्जिन है जो आपको, क्योंकि इसमें एक बाय है और दो सेल है तो इसलिए आपका मार्जिन थोड़ा सा ज़्यादा लगता है। और ये सारा देखने के बाद आप यहाँ पे इस पर क्लिक करके आप अपना ट्रेड जो है वो एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो I hope आप लोगों को समझ में आया होगा कि ratio call spread या call ratio spread जो है वो कैसे काम करता है। अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे एक थम्स अप दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और ये Dhan app अगर आपको यूज़ करनी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, please go ahead and use that. Thank you, bye bye.